इंडिया को लेकर हाली में एक काफी disturbing research पबलिश की गई Research paper में लिखा गया था कि Indian subcontinent दो भागों में तूट रहा है और इसमें सबसे बड़ा खत्रा particularly है लदाख, हिमाचल प्रदेश, उतराखंड, सिक्किम, अरुनाचल प्रदेश और even कुछ हद तक UP जैसे राज्यों को भी इसके पीछे की वज़े ये है कि राज्य हिमाले में घुसते चले जा रहे हैं एक धीमी रफ्तार से और अगर इसी रफ्तार से ये plates तूटते जाए तो आने वाले सालों में ये states भारत के नक्षे से पूरी तरीके से गायब हो सकते हैं And you know what's worse, किसी का भी ध्यान नहीं है और इस प्रक्रिया के शुरुआत अल्रेडी हो चुकी है So it's a handful crap we can say दर असल December 2023 में चाइना के Ocean University के Geologist जब Indian Tectonic Plates के Northern Edge को स्टडी कर रहे थे तब उन्होंने उसमें एक ऐसे विचित्र फिनॉमेनान को observe किया जो अब तक किसी भी दूसरे Tectonic Plate में नहीं देखा गया था बाकी के Tectonic Plates अगर कभी Split होते भी है तो भी वो इस तरह से होते हमने रिसेंटली जो आफरिका की Splitting पर वीडियो बनाया था वो वीडियो भी इसी तरह की Splitting के बारे में लेकिन भारत के plates की जो Splitting हो रही है न वो उपर North के तरफ से कुछ ऐसे हो रही है मानो जैसे कोई Piece of Paper का Lamination उखड रहा हूँ अब ऐसे में काफी सारे सवाल पैदा होते है कि आखिर Indian Tectonic Plates के साथ ऐसा क्या हो रहा है भारत की सतय के नीचे पृत्वी की गहराईयों में आखिर ऐसी कौन सी प्रक्रिया घट रही है जो भारत को चाइना में ढखेल रही आप पता है क्या है इनी जवाबों को ढूनने के लिए अगर आप बैक ट्रेस करते करते समय में पीछे चले जाओगे तो ये आपको प्रित्वी की एक स्पेसिफिक जगह की ओर लेकर जाएगा और वो है इस से पहले कि लोग कुछ समझ पाते हैं उनके इर्द गिर्द की इमारते हैं ताश के पत्तों की तरफ बिखरने लगते हैं देखते ही देखते सिच्वान में चारों तरफ मलबा फैल गया और इस मलबे के नीचे धसकर लगभग 100 लोग मारे गए और 500 लोग घायल हो गए लेकिन यू नो वाट्स दी एस्टॉनेशिंग पार्ट ये भुकम टिबेट के पिछले 5 सालों में 2046 भुकम था सिर्फ और सिर्फ 5 सालों के अंदर ही एक ही जगे पर 2000 से भी जादे भुकम पा चुके हैं ये चीज कुछ अजीब नहीं लगी आपको बस इसलिए देश-विदेश के सबी जियोलोजिस इस रीजन की और घहराई से जाच परताल करने लगे और उन्होंने अपनी खोच का डाइरा बढ़ाते हुए इंडिया में भी कदम रख दिया अकेले 2023 में नौट इस्टन इंडिया और नेपाल में याने सिर्फ एक ही साल में वहाँ पर 2021 और 2022 के मुकाबले दुगने भुकम के जटके रिकॉर्ड किये गए थे जिसे in fact Minister of Earth Sciences of India किरन रिजीजू ने भी confirm किया है अब ऐसे में शुरवात में तो सभी जियोलोजिस को लगा कि ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि लदाख, उतराखंड, अरुनाचल प्रदेश, नेपाल और टिविट यह सभी places, दो tectonic plates, Indian plate और Eurasian plate की boundary पर स्थे थे और naturally ऐसे boundaries पर भुकम पाना common होता है But, you know, this was not enough, there was more to it Actually में न, इन दोनों plates की boundaries सिर्फ इतने region तक ही सीमित नहीं है यह boundary यहाँ कराची से लेकर लदाख तक उपर जाती है और फिर टिविट से अरुनाचल प्रदेश से होते हुए वापिस से मैनमार तक नीचे आती है याने कि अगर boundary पर होने की वज़े से भुकम हो रहे होते हैं तो फिर वैसे ही फटके पाकिस्तान के तरफ वाले western हिस्से और मैनमार के तरफ वाले eastern हिस्से में भी होने चाहिए पर वेरी वियर्डली पिछले छे साल में इस पूरे boundary पर आने वाले हर पांच में से चार भुकम सिर्फ और सिर्फ इसी इलाके में आये हैं याने कि clearly इस region के नीचे कुछ तो ऐसा हो रहा है जो tectonic plates के धकों से भी कई ज्यादा extreme है अब mighty हिमालियास के जनम के बाद वहाँ पर कई ऐसे herbs और जड़ी बूटियों का भी जनम हुआ जिन में चमतकारी शक्तियां हैं और बहुत से health problems को जड़ से solve करती है और इसलिए इन्हें आयूरवेद में भी यूस किया जाता है अब 2022 में इंडिया से COVID pandemic तो चला गया लेकिन वो भारत में एक बहुत बड़ी बिमारी छोड़ कर गया chronic fatigue, सारा दिन चिलचिड़ापन रहना, laziness, headaches, dizziness और सारा दिन थकान ये symptoms है chronic fatigue के जो आज इंडिया में काफी common हो चुका है अब इसके लिए अक्सरम अलोपेथिक multivitamin tablets लेते हैं जो आपके सिर्फ symptoms पर ही काम करता है ना कि problem के root को fix करता है लेकिन आयूरवेद में इसी problem के solution के लिए कुछ बहुत ही अच्छी जड़ी बूटिया है जिसे शीलाजीत, अश्वगंधा, गोकशूर, कौच बीच और सफेद मुसली लेकिन इन सभी herbs को अलग से लेना काफी मुश्किल है और इसलिए आप पंचामृत, हिमालेन, शीलाजीत, एफ़वेसेंट टाबलेट भी ले सकते हो जिसके हर एक टाबलेट में आपको 600 mg शीलाजीत मिल जाएगा इन सारे जड़ी बूटियों के साथ आपको बस एक टाबलेट एक गलास पानी में डाल कर पी लेना है, इसका टेस्ट भी काफी अच्छा है और शीलाजीत को आयूरवेद में सर्वरोग नाशक बताया गया है, जो chronic fatigue, tiredness, concentration, memory problems और infertility इन सारे समस्याओं का समाधान बन सकता है हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम जितना हो सके हमारे natural आयूरवेदिक जड़ी बूटियों से ही अपना इलाज करें और स्वस्तर है मैंने नीचे description में इस product का link डाल दिया है, जरूर चेक आउट करना and now let's come back to the topic, हिमालयस बने कैसे ये तो हमने जान दिया but you know what, actually मैं ये हिमालयस के formation की सिर्फ आधी सच्चा ही है, जो technically गलत भी है तो असल मैं हिमालय परवतों का formation इन दो plates के टकराने से नहीं, बलकि तीन plates के टकराने से हुआ है दरसल आज से कुछ 100 मिलियन साल पहले, इंडियन plate और हुरेशन plate के बीच तैथिस ocean नाम का एक ocean मौझूद हुआ करता था जिसके तल में एक तीसरी plate थी, शिरोधा plate अब हुआ ये कि जैसे इंडियन plate गोधनवाना से तूट कर तैथिस ocean के नीचे मौझूद शिरोधा plate से टकराई, तो शिरोधा plate इस collision की वज़े से इंडियन और युरेशन plates के बीच दबने लग दे इसके वज़े से तैथिस सी का तल उसके नीचे मौझूद शिरोधा plate से अलग होकर ऊपर उठने लग गया और शिरोधा plate खुद इुरेशन plate के नीचे धसने लग दे याने की 100 मिलियन सालों पहले जो तैथिस सी का तल था वही आज हिमालेन माउंटन रेंजिस बन गए लेकिन इस collision के बाद भी इंडियन plate उरेशन plate के तरफ बढ़ रही थी और फाइनली जब ये दोनों plates टकराए तब बचे हुए हिमालेयास भी बने अब याद करो मैंने पहले कहा था पिछले 6 सालों में इस पूरे बाउंडरी पर आने वाले हर 5 में से 4 भुकम सिर्फ और सिफ इसी इलाके में आये हैं इसी सवाल का जवाब ढूरने के लिए यूएस के स्टैनफर्ड यूनिवसिटी के जियोलोजिस्ट ने टिबेट रीजिन में मौझूद सभी टेक्टॉनिक plates को साथ में स्टडी करके उनके बीच की बाउंडरी को मैप किये सभी plates की boundaries को मैप करने के लिए उन्होंने एक ऐसी चीज़ को चुना जो काफी unusual थी टिबेट के बरफीले थंड में पाई जाने वाले hot springs याने गरम पानी के स्रोथ क्योंकि देखो hot springs तब बनते हैं जब groundwater प्रिथवी के अंदर मौझूद धड़कते लावा के contact में आकर गरम होता है और सतय पर आ जाता है इसके वज़े से उन hot springs में प्रिथवी के अंदर मौझूद कहीं सारे compounds भी होते हैं तो उन researchers ने इन ही compounds में से helium के isotopes HE3 और HE4 का इस्तमाल करके इन दोनों plates की boundary का एक map बनाया अब specifically सिफ helium को ही क्यों चुना गया क्योंकि geologists ये जानते थे कि helium 3 सिफ प्रिथवी के अंदर मौझूद magma में पाया जाता है और जब वो प्रिथवी के crust के संपर्क में आता है वहाँ पर मौझूद uranium के साथ react करके वो helium 4 में तबदील हो जाता है याने कि अगर किसी जगे पर helium 3 की मातरा ज्यादी हुई तो इसका मतलब वहाँ का crust पतला है और अगर helium 4 की मातरा ज्यादी हुई तो वहाँ का crust मोटा है और इसी basis पर इन researchers ने Tibet के आसपास मौझूद सभी 225 hot springs को analyze किया and then what they found was totally shocking जहाँ पर normally Indian plate 100 kilometers थिक है वहीं इस mapping में ये देखा गया कि Tibet के area में वो सिर्फ 80 kilometers ही थिक है याने 20 kilometers पतली इस observation के बाद geologist को ये यकीन हुआ कि नक्की इन plates के नीचे कुछ तो ऐसा हो रहा है जिसके वज़े से ये plate एकदम पतली होती जा रही है पर आखिर ऐसा क्या हो रहा है जिसके वज़े से इन plates की thickness कम होती जा रही है इसी सवाल का जवाब जानने के लिए 2023 में चाइना के ocean university ने इस पूरे problem को एक fresh perspective से study किया दरसल चाइना के geologist ने सोचा कि क्यों ना Tibet में मौझूद Indian plate को एक ऐसी technique के साथ study करे जिससे हम exactly यह देख सकते हैं कि पृत्वी के अंदर actually में क्या हो रहा है और इसके लिए geologist ने Tibet के earthquake नापने वाले 94 seismic stations से earthquake waves का data एकखटा किया और फिर उस data का वो detail में study करने लगे वज़े यह थी कि जब भी किसी region में भूकम पाता है तब उसके center से दो types के waves एक के बाद एक बाहर आते हैं सबसे पहले primary याने की P wave और उसके बाद secondary याने की S wave और फिर ये waves जब प्रित्वी के अलग-अलग layers से travel करते हैं तब इनकी speed में बदलाव आता है तो Ocean University के साइंटिस्टों ने Tibet region के 94 seismic station से इखटा किये हुए earthquake data में ये देखना शुरू किया कि कहां पर exactly इन दोनों waves की speed में changes आ रहे हैं और उसके basis पर एक model बनाया और यही वो समय था जब geologist ने उस model में कुछ ऐसा होते वे देखा जो किसी ने भी पहले कभी नहीं देखा था तो जब साइंटिस्टों ने earthquake data से बनाये model को study किया तब उन्हें पता चला कि Tibet जहांपर crust की thickness सिफ 80 km थी उसे पार करने के बाद earthquake से निकले P और S waves की speed तेज हो गई याने कि ये observations इस fact की ओर इशारा कर रहे थे कि वहाँ पर magma मौजूद है क्योंकि ये दोनों waves crust के मुकाबले magma में ज्यादा तेजी से travel करते हैं बट देन कुछी दूरी तक travel करने के बाद इन दोनों waves की speed में फिर से एक बार बदलाव आने लगा और वो slow हो गए It was like कि magma के नीचे वापस से solid crust मौजूद है याने situation कुछ ऐसी थी कि crust के नीचे magma था और उस magma के नीचे वापस से crust और इससे scientistsों ने ये अंदाजा लगाया कि असल में किसी वज़े से Tibet region में मौजूद Indian plate में ऐसा एक crack आया होगा जिससे पृत्वी के अंदर मौजूद magma ने भर दिया और किसी plate के ऐसे तूटने के process को geologist delamination कहते हैं याने कि जैसे आपने किसी document को laminate किया होता है तो वो कई बार उखड जाता है ना sort of वैसे ही हो रहा था हमारे Indian plate के edge पर अब इससे फर्क क्या पड़ता है वेल जैसकी मैंने पहले कहा भारत की जमीन हर साल धीमी रफतार से हिमालय के नीचे गुश रही है University of Wisconsin की एक geologist Rachel Headley के अनुसार हमारे हिमालय परवत लगातार 4 mm की रफतार से उपर उठ रहे है लेकिन ये हमेशा के लिए नहीं चलने वाला है एक समय ऐसा आएगा जब इस steep उचाई के वज़े से उसका structure unstable हो जाएगा और फिर उसके बाद हिमालय परवतों के बड़े बड़े तुकडे तेजी से डहने लगेंगे और ये तबाही नौर्थ के उस पूरे हिस्से को unhabitable बना देंगे And this brings me to a big paradox of these tectonic plates तबाही की जड़ को समझ कर में भी आपको ऐसा लग रहा होगा कि अगर tectonic plates में इस तरह की हलचल ही नहीं होती और वो सभी शुरुवात से एक ही जगे में fixed होते तो प्रित्वी कितनी ही शान्त होती human life के लिए है ना, well, शान्त तो जरूर होती लेकिन आप और मैं जिन्दा ही नहीं होते आज आज से साड़े तीन बिलियन सालों पहले ही प्रित्वी के geothermal vents में life का जनम पहली बार हुआ क्योंकि प्रित्वी के plates के बीच में के cracks से heat release होकर life के लिए सही वातावरंड create कर पाई जिसमें carbon based life जनम ले पाई वहाँ से फिर unicellular जीव, multicellular जीव बन पाई और competition और evolution का सिलसेला चालू हो गया अब ये evolution का सिधान्थ भी fundamentally उसके इर्दगिर्द मौझूद environment पर ही निर्भर करता है जिस वज़े से इनी tectonic plates का importance जिन्दगी के फलने और फूलने के लिए और भी ज्यादा महत्वपून हो गया I mean, just think about it आज से 1500 मिलियन सालों पहले अगर थंडे इलाकों में रहने के लिए dinosaurs ने feathers कोई evolve नहीं किया होता तो आज हमारे आसपास birds ही नहीं होते अब ज़रा सोचो अगर पूरी पृत्वी पर सिफ एक ही जैसा वाता वरन होता एक ही किसम के पेड़ पौधे होते तो वो evolve कर पाए होते क्या obviously not and this is exactly where plate tectonics come into the picture इन plates के movements की वज़े से पहाड, planes और खाई जवाला मुखी जैसे कई दूसरे land features पैदा हो पाए अब ऐसे में अगर ये movements नहीं हो पाते तो ये सभी इलाके कभी बन ही नहीं पाते और इसी की वज़े से इनी इलाकों में रहने वाले जीव जो आज हमें दिखते है वो नहीं exist कर पाते और ये ही तो है प्रकृती का paradox प्रकृती ना तो अच्छी है ना ही बुरी, ये सिर्फ एक सच्चाई है एक fact, इसी के वज़े से आज हम यहाँ पर है और इसी के वज़े से कल हमें जाना भी पढ़ सकता है अगर हम बदलते हालातों के हिसाब से खुद को evolve नहीं कर पाये तो जैसे आज से 6 मिलियन सालों पहले Tectonic Activities के ही वज़े से आफरिका में मौझूद इंसानी पूरवच चार पैरों से दो पैरों पर चलना सीखे थे अब ये evolution exactly कैसे हुआ क्यों African plate दो तुकडों में तूट रहा है और क्यों ये India को भी effect करने वाला है इस पर already मैंने एक detail वीडियो बनाई है जिसे आप उपर आई बटन पर क्लिक करके या भी नहाँ पर कई पर क्लिक करके देख सकते हो अगर इस वीडियो से आपको कुछ भी नया सीखने मिला लाइक करगे, सब्सक्राइब कर लो चैनल को ऐसे यूर इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए as always keep your curiosity alive see you next time जय हिंद